देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी सोनी। तो चलिए नजर डालते हैं आज की खास खबरों की ओर। सबसे पहली खबर है अहमदाबाद से। जी हां, आपको बता दूं कि आजाद भारत के अंदर पहली बार ऐसा हो रहा है कि 38 आतंकवादियों को एक साथ फांसी की सजा सुनाई गई है, यानी कि मृत्युदंड की सजा सुनाई गई है। और ये सजा किस वजह से सुनाई गई है तो आपको बता दूं कि साल 2008 के अंदर एक सीरियल बम ब्लास्ट हुआ था, यानी कि एक के बाद एक बम धमाके किए गए थे, उसी के अंदर ये सजा सुनाई गई है। सत्तर मिनट के अंदर 21 बम धमाके किए गए थे, जिसके अंदर 200 से अधिक लोग जो है घायल हो गए थे और छप्पन लोगों की मौत हो गई थी। इसी वजह से अब कई समय बाद अदालत ने ये कार्रवाई करते हुए फैसला लिया है कि जितने भी दोषी थे, यानी कि 49 लोग जो इसके अंदर दोषी पाए गए थे, उसके अंदर से 38 आतंकवादियों को जो है मौत की सजा सुना दी गई है, जिसके अंदर से 28 लोगों को बरी भी किया जा चुका था पहले। हालांकि ये बम धमाके किस वजह से किए गए थे तो आपको बता दूं कि उस समय 2008 के अंदर गुजरात के मुख्यमंत्री थे पीएम मोदी, जिनकी मौत की साजिश रची गई थी। और इस बार अदालत ने यह फैसला लिया है कि ये बहुत बड़ा अपराध था, इसके अंदर नरमी जो है बिल्कुल भी बरती नहीं जाएगी। इसी वजह से इतनी बड़ी सजा जो है उन्होंने सुनाई है। हालांकि अभी तक ये डेट नहीं आई है कि कौन सी डेट को उनको फांसी दी जाएगी या फिर सभी को जो है एक ही दिन फांसी दी जाएगी या फिर आ, समय का गैप रखा जाएगा एक दो दिन का जिसमें उनको फांसी दी जाएगी। हालांकि जो भी होगा वो आपको बता देंगे। तो अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि हरियाणा वासियों के लिए जो ग्रुप डी की भर्तियां निकली थी उसके अंदर से कुछ पद जो है खाली रह गए हैं। 2018 के अंदर जो है ग्रुप डी की भर्तियां निकाली गई थी, जिसके अंदर से 18,218 पदों की भर्ती के बाद जो युवक वेटिंग लिस्ट में थे उनके लिए ये अच्छी खबर है कि जो लोग वेटिंग लिस्ट में थे उनकी भर्तियां जो खाली पद रह गए हैं उनके अंदर की जाने वाली है और कुछ ही समय के अंदर जो है बता दिया जाएगा कि कौन-कौन से पदों के लिए ये भर्तियां निकाली गई हैं। इन पदों को वेटिंग लिस्ट में शामिल युवाओं से भरा जाएगा। सभी प्रशासनिक सचिवों, विभागाध्यक्षों, बोर्ड निगमों के प्रबंध निदेशक, प्रशासक, उपायुक्तों को 2 मार्च तक निर्धारित फॉर्मेट में ये जानकारी उपलब्ध कराने को कहा गया है। साथ ही ये भी बताना होगा कि भर्ती में चयनित कितने कर्मचारी जो है वर्तमान में कार्यरत है, जिसके अलावा जो बच गए हैं वेटिंग लिस्ट में है उनको दोबारा से भर्ती किया जाएगा। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि एयर इंडिया ने यूक्रेन के लिए 3 उड़ानें शुरू की हैं, क्योंकि यूक्रेन के अंदर युद्ध की स्थिति बनी हुई है जिसके अंदर हरियाणा के बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं और उनको निकालने के लिए फ्लाइट्स जो है शुरू कर दी गई हैं। 3 उड़ानें शुरू की है जो बाईस, चौबीस और 26 फरवरी को संचालित होगी। इसके अलावा अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि 12 वर्षीय बच्ची से रेप हत्या के दो दोषियों को फांसी की सजा सुनाई गई है और ये मामला है पानीपत का। हालाँकि मृत्युदंड से कम सजा पीड़ित और परिवार ही नहीं, समाज के साथ भी अन्याय होगा, इसी वजह से इस तरीके की सजा जो है सुनाई गई है। तो आपको बता दूँ मामला क्या था। मामला था पानीपत के उरलाना क्षेत्र में 12 वर्षीय बच्ची को अगवा कर दुष्कर्म के बाद हत्या करने वाले दो दोषियों को फास्ट ट्रैक कोर्ट ने फांसी की सजा सुना दिया, क्योंकि उन्होंने दुष्कर्म किया था एक 12 साल की बच्ची के साथ। हालाँकि क्या कुछ उन्होंने कबूला है वो भी आपको बता दूं कि दोनों दोषियों ने पूछताछ में पुलिस को बताया है कि बच्ची चीखने चिल्लाने लगी तो उन्होंने उसके ही शोल से गला घोंटकर मार डाला, फिर शव को पूरी तरह नग्न कर दिया और उसके बाद भी उसके साथ दुष्कर्म किया गया। इसके बाद देर रात को शव को नग्न अवस्था में ही गांव की चौपाल के पास फेंक दिया गया ताकि शव जो है कहीं पर भी ना मिल सके। इसी वजह से जो है अब उन्हें फांसी की सजा सुनाई गई। आपको क्या लगता है कि पोक्सो एक्ट क्या इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं है जिसकी वजह से, जिसका डर नहीं है लोगों के अंदर, एक के बाद ऐसे दुष्कर्म की घटनाएं जो है सामने आती जा रही हैं। इसके अलावा हिसार की एक खबर आपको बता दूं कि चप्पल की दुकान की छत से चोर घुस गए और लगभग बावन हजार रुपए तक की चोरी जो है उन्होंने कल राजगुरु मार्केट से की है। हालाँकि अगर हिसार की बात की जाए तो लगातार इस तरीके की घटनाएँ जो है बढ़ती जा रही हैं, कभी चोरी की, कभी दुष्कर्म की। खैर आगे भी आपको इसी तरीके से अपडेट देते रहेंगे आपके शहर से जुड़ी हुई। तब तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए। नमस्कार।